Hello Guys, कैसे हो यार आप लोग? आज का मैच होने जा रहा है क्राउन वन के अगेंस्ट। इसका टीम नेम है team monkey. Low scoring thriller match हुआ यार ये, क्या ही मज़ा आने वाला है इस मैच में। तो देख सकते हो गाइस, ये हमारी प्लेइंग इलेवन है भाई। साउथ अफ्रीका प्रीमियम लीग का यह मैच है। ब्रेट वेट रायली रोजवो को लाया हमने ओपनिंग में। सिंह साहब करेंगे पहला ओवर। चलिए भाई, पहली बॉल शुरुआत हो चुकी है यहाँ पर। पहली बॉल लेग साइड की दिशा में खेल दिया है। पहली बॉल पे कड़क शुरुआत मिली है ब्रेट वेट, रिमेंबर द नेम है भाई। इस बार देखते हैं, एक बार फिर जीरो पेस बॉल करी है सामने की ओर, लॉन्ग ऑफ की दिशा में खेलना चाह रहे थे, लेकिन भैया मिड विकेट के खिलाड़ी ने कैच पकड़ लिया है। दूसरी बॉल पे विकेट गई है। नेक्स्ट बॉल जीरो पेस ही कर रहे हैं यार ये हर बॉल। ये कड़क शॉट है, ये फाइन लेग की दिशा में खेला गया शॉट है। यहाँ पर बाउंड्री मिलेगी वेंकटेश्वर अय्यर। अगली बॉल एक बार फिर फाइन लेग की दिशा में खेला है, कड़क टाइमिंग, शॉट सिलेक्शन बढ़िया ये, या सिक्स मिलता हुआ। ओवर की लास्ट बॉल एक बार फिर बेहतरीन सिक्स यहाँ पर निकालते हुए मिथुन गजब की बल्लेबाजी कर रहे हैं। पहले ओवर से है बीस रन। नेक्स्ट ओवर अगार करेंगे। यहाँ पर स्ट्रोक खेलना चाहते थे, डॉट कराइए ये बॉल, गजब पिचिंग है भाई। नेक्स्ट बॉल इस बार अर्ली किया है, इस बार विकेट जाएगा। जी हाँ भाई, रायले रोजवो का विकेट जाएगा। यहाँ पर हमारी काफ़ी विकेट्स गई है यार। चलिए भाई, इस बार एडवांस खेलना पसंद किया है और निकालिए बाउंड्री। वैसे स्कोर ठीक ठाक चल रहा है हमारा, 26 रन हो चुके हैं। ओवर की लास्ट बॉल एडवांस खेलना चाहते थे और एक और विकेट यहाँ जाता हुआ। अपोनेंट ने कमाल की बॉलिंग करी है पावर प्ले में। जे पैटिसन को लाया है पहली बॉल, यहाँ पे जीरो पेस करी, पांडे वाला एडवांस शॉट खेला है। मिथुन अपनी ही फॉर्म में लगे हुए हैं और नॉन स्ट्राइक हैंड से विकेट जा रही है। इस बार सामने की ओर स्ट्रेट शॉट उड़ाया तो है, लेकिन मिथुन भाई यहाँ पर इनकी भी विकेट जा चुकी है। ये मैच में फिर से एक हंगामा आता हुआ। इस बार राउंड विकेट पैटिसन, ये पीछे की ओर उड़ाया है, फाइन लेग की दिशा में खेला है, बट यहाँ पर फील्डर बचा लेंगे, दो ही रन मिलेंगे भाई। ये ओवर की लास्ट बॉल है, इस बार यॉर्कर करी है। ये गजब टाइमिंग है, गजब शॉट सिलेक्शन है भाई। यहाँ पर चार जरूर मिलेंगे। तीन ओवर समाप्त हो चुके हैं, फोर्टी वन रन आ चुके हैं, दो ओवर का और खेल बचा है। पहली बॉल सामने की ओर स्ट्रेट शॉट, एक बार फिर बाउंड्री।
चलिए देखते हैं यहाँ पर। इस बार फुल पेस करी है, इस दफ़ा कवर के ऊपर से खेल दिया है। एक और बाउंड्री आती हुई। ओवर की फिफ्थ बॉल, एक बार फिर कवर के ऊपर से खेलने का प्रयास, इस बार हुए नाकामयाब। अब जाएगी विकेट। ओवर की लास्ट बॉल यॉर्कर करी है, लॉन्ग ऑफ की दिशा में खेल दिया है, गैप था भाई यहाँ पर। लीजिए बाउंड्री आ चुकी है, लास्ट ओवर है, स्टॉन टर्नर करेंगे। पहली बॉल, ओ यहाँ पर क्लासिक शॉट लगाना चाहते थे, डॉट हुई है। एक बार फिर डॉट कराएंगे, बहुत अच्छा ओवर जा रहा है ये, पार्ट टाइमर से बॉलिंग करा रहे हैं भाई। ये लीजिए इस बार लॉन्ग ऑफ की दिशा में खेला, लेकिन फील्डर बॉल का पीछा करते हुए। यहाँ पर तीन रन आ सकते हैं, जी हाँ भाई यहाँ पर तीन रन आ सकते हैं। ये ओवर की लास्ट बॉल है। ओ यहाँ पर अर्ली किया है, यहाँ पर विकेट जाएगा। ये पहली इनिंग, हमारी इनिंग अट्ठावन रन पे समाप्त होती हुई। उनसाठ रन का अपोनेंट को टारगेट दिया है। क्लासिन और रोजवो को लाया है, राधा कृष्णन करेंगे पहला ओवर। पहली बॉल कैरम करिए, पहली बॉल पे कड़क शुरुआत अपोनेंट द्वारा। भाई ये प्रो प्लेयर है, ये प्रो प्लेयर की निशानी है जिस तरीके से इन्होंने शॉट खेला है। इस बार हुक खेला है, बैक टू बैक दो बाउंड्री निकाली है। क्लासेन अपनी फॉर्म में खेल रहे हैं। एक बार फिर कैरम करिए, एक बार फिर हुक खेला है, ये हुक कनेक्ट हो जा रहा है इनका। गजब यार, तीन बॉल तीन बाउंड्री, ये मैच इजी हाथों से निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ करना पड़ेगा, बट आप कुछ कर नहीं सकते, अपोनेंट अपने ही फॉर्म में है। ये कमर तोड़ बल्लेबाजी कर रहा है भाई। ओवर की लास्ट बॉल, एक बार फिर कह रहा हम, इस बार कवर के ऊपर से बैक फुट शॉट खेल दिया है। गजब की ये बल्लेबाजी है, एक ओवर से बीस रन निकाल लिए। नेक्स्ट ओवर तबरीज शमशी को लाया है। जी हाँ भाई, चाइना मैन पहली बॉल डॉट करवाते हुए। एक बार फिर लेग स्पिन करिए, एक बार फिर डॉट होगी। ये कमबैक करवा रहे हैं, उनचालीस रन होना है अपोनेंट को और जीतने के लिए। इस बार फ्लिपर करी, बैक टू बैक तीन बॉलर डॉट। भाई यहाँ पर मैच में वापसी करवा रहे हैं तबरीज शमशी।
इस बार लेग स्पिन करी थी, पढ़ लिए इस बॉल को और लगाया है सिक्स। ओवर की लास्ट बॉल फ्लिपर करिए। ये कनेक्शन बेहतर है, ये टाइमिंग बेहतर है भाई। यहाँ पर बाउंड्री आ जाएगी। तो लास्ट की दो बॉलों में अपोनेंट ने बाउंड्री हासिल करी। दो ओवर तीस रन हो चुके हैं, आधा मैच ये लेकर चले जा चुके हैं। मैकलन मैकलन का स्वागत पहली बॉल पे छक्के से किया है। क्लास से इन फॉर्म में भाई। इस बार स्ट्रेट बॉल है, गुड लाइन करिए। और इस बार फाइन लेग की दिशा में खेला है, लेट हुआ है, एक ही रन मिलेगा। यार यहाँ पर मैच तो अपने हाथों से निकल चुका है। पंद्रह बॉल, बीस रनों की ज़रूरत है अपोनेंट को। यॉर्कर करी थी, फंसाया है, रायली रोजवो की विकेट निकाली है। यहाँ पर पहली विकेट मिली है, इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा अपोनेंट को। इस बार शॉर्ट बॉल है और यहाँ पर स्ट्रोक खेला है, ये समझदारी दिखा रहा है। यहाँ पर दो रन इन्होंने चुराए नहीं है यार, डायरेक्ट हिट का कोई फ़र्क पड़ा नहीं है। फोर्थ ओवर फास्टर करेंगे, स्ट्रेट बॉल है। यहाँ पर एक बार फिर स्ट्रोक खेला है, एक बार फिर दो रन इन्हें मिल सकते हैं। मात्र नौ का रिक्वायर रन रेट है भाई। इस बार स्लोअर बॉल करिए, शॉर्ट बॉल है और यहाँ पर अच्छा स्ट्रोक शॉट खेल रहा है। यहाँ पर दो रन इन्हें मिल सकते हैं, लेकिन ये रन आउट का चांस हो सकता है। जी हाँ भाई, यहाँ पर क्लासेन रन आउट होते हुए एक बार फिर गेम में ट्विस्ट आया है। इस बार लेग कटर करिए, यहाँ पर एडवांस हुक खेला है, टाइमिंग हुआ नहीं है, लेकिन एक रन ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पर सात बॉल, बारह तेरह रनों की ज़रूरत है। इस बार इन स्विंग बॉल करिए, बढ़िया टाइमिंग किया है। एक बार फिर मैच में इन्होंने ट्विस्ट लाया है भाई। लास्ट ओवर जेपी ड्यूमिनी करेंगे और मात्र आठ रनों की ज़रूरत है अपोनेंट को। अब स्टार्ट होता है thriller match. आर्म बॉल करी, स्ट्रोक खेला इन्होंने, दो रन तो आसानी से मिल जाएंगे। ये मैच तो वैसे हमारे हाथों से छूट चुका है भाई, अब किस्मत ही हमें बचा सकती है, भगवान ही हमें बचा सकता है, समझ लो। इस बार टॉप स्पिन करिए और यहाँ पर डॉट कराइए, अच्छी बॉल थी। अब चार बॉलों में होना छः रन। एक बार फिर टॉप स्पिन करिए, एक बार फिर स्ट्रोक खेला है, दो यहाँ पर भी आ सकते हैं। जी हाँ भाई, यहाँ पर दो रन इन्हें मिल जाएंगे।
अब तीन बॉल, चार रनों की ज़रूरत, क्या ही मैच हो चुका है। एक बार फिर टॉप स्पिन, क्योंकि कोई वेरिएशन है नहीं, और ये टॉप स्पिन से विकेट निकाली है। ये गेम चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये बंद डब्बा उड़ेगा भाई, ये लग रहा है मुझे। अभी हार हमने मानी नहीं है, नेवर गिव अप। इस बार आर में बॉल करी है, इस बार फ्लिक किया है, बड़ा ही अर्ली खेले, और एक और विकेट आता हुआ। क्या ही मैच हुआ यार, आठ रन डिफेंड कर रहे थे जेपी ड्यूमिनी। आज के मैन ऑफ द मैच बन सकते हैं। लास्ट बॉल, चार रनों की ज़रूरत। देखते भाई यॉर्कर बॉल है, और यहाँ पर कवर के ऊपर से लॉफ्टेड शॉट, लेकिन जाएगी विकेट। क्या ही मैच हुआ यार, क्या ही thriller match था ये। हमने लास्ट ओवर में आठ रन डिफेंस किए भाई। तो कैसा लगा आपको ये low scoring thriller match, comment करके ज़रूर बताएं। यदि मैच पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.